नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं संस्कृत पूरा कंसेप्ट बात करने वाले हैं। सभी प्रश्न आपके सिलेबस के अनुसार हैं। व्याकरण प्लस पेडागॉजी यानी का कंबाइंड प्रश्न है आपके, व्याकरण के प्रश्न रहेंगे और संस्कृत शिक्षण शास्त्र के प्रश्न रहने वाले हैं। तो आइए दोस्तों, छठवीं क्लास है आपके, सिक्स नंबर क्लास है और टारगेट है थर्टी ऑफ थर्टी। आइए इसके पिछले क्वेश्चन आपके पिछले क्लासेस देखना है तो I card पे आपका लिंक मिल जाएगा। साथ ही साथ पीडीएफ फाइल नोट्स दोस्तों प्राप्त करना है तो टेलीग्राम में सर्च करें Jaiswal Coaching Center. आइए शुरू करते हैं। पहले व्याकरण के क्वेश्चन देखेंगे, इसके बाद आपके शिक्षण शास्त्र के सभी प्रश्न आपके संस्कृत भाषा में रहेंगे, संस्कृत लैंग्वेज में रहेंगे, जैसे आपके एग्जाम में यानी परीक्षा में पूछे जाते हैं। चा इति वर्णस उच्चारण स्थानम की, चा वर्ण जो होता है वो उच्चारण स्थान कौन सा होता है तो सभी लोग जानते हैं चा, छा, जा, झा, ये सभी जो है ताल उच्चारण स्थान, इनका चा हो जाएगा छा, ठीक है दोस्तों, ये चा, छा, जा, झा, ये जो है दोस्तों ये उच्चारण स्थान का क्या हो जाएगा, ताल हो जाएगा। इन वर्णों का उच्चारण स्थान तालु हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। हलंतम इति सूत्रेण संज्ञा भवति। हलंतम में कौन से सूत्र संज्ञा होगा तो हलंतम इति दोस्तों क्या हो जाएगा, इत हो जाएगा, ठीक है। हलंतम में इत सूत्रेण संज्ञा भवति, इत हो जाएगा, ठीक है। थर्ड ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा। आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं। सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट है दोस्तों, सभी शिक्षक बंधु, सभी भाई बहन हैं, सब सभी लोग आप भावी अध्यापक हैं, वीडियो को अंत तक देखिए, बेहतर तैयारी कीजिए। बस दोस्तों प्रश्न देखते हैं। पर सन्निकर्ष है इति रिक्त स्थानम। अब रिक्त स्थान में क्या आ जाएगा, संयोग आएगा, संहिता आएगा, लोपय होगा या इति होगा। तो आइए देख लेते हैं। पर सन्निकर्ष है संहिता हो जाएगा। यहाँ पर क्या आ जाएगा आप लोगों का, बी ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। उच्चई इति का संज्ञा वर्तते। उच्चई इति का संज्ञा वर्तते, यहाँ पर उच्चई में ए, किस संज्ञा का होगा यहाँ पे, तो उदात्त हो जाएगा। उच्चई इति का संज्ञा वर्तते क्या हो रहा है, तो यहाँ पे उदात्त हो जाएगा। क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा। आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं। क्या दोस्तों पूछ रहा है, पूछ रहा है अको विसर्जनीयायाम इत्तेईस उच्चारण स्थानमस्ति, यानी कि इसका जो उच्चारण स्थान कौन सा होगा, ठीक है। तो इसका उच्चारण स्थान जो होगा दोस्तों वह कौन सा हो जाएगा, वह होगा स्पर्श कहलाएगा। कौन सा हो जाएगा, स्पर्श कहला जाएगा। बी ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा। आपको पता है एक से दो प्रश्न दोस्तों उच्चारण स्थान के जरूर पूछे जाते हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला प्रश्न है, वा कार्यो कार्योश्यो कार्स्यो उच्चारण स्थानम अस्ति। दोस्तों वा का जो है कार्यो कार्स्यो उच्चारण मस्ती कौन सा हो जाएगा, तो वह का कौन सा होगा। एक बार उच्चारण स्थान अगर पूछ लिया जाता है किसी भी वर्ण का, तो एक बार अपने मुख से स्वयं बोलकर देखिए, वहां से आपका अस्सी परसेंट क्लियर हो जाएगा कि उसका उच्चारण स्थान कौन सा होता है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, दंतोष्ठ हो जाएगा। वाह वाह बोलेंगे दंत और आपका जो सामने का ओंठ होता है वो टकराएगा, तो यह दंतोष्ठ आपका उच्चारण स्थान कहलाता है। अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं। दिया है अभ्यंतर प्रयत्न प्रयत्नानि सन्ति। तो अभ्यंतर प्रयत्नानि सन्ति कौन सा हो जाएगा दोस्तों? अभ्यंतर के प्रयत्न कितने प्रकार के हैं? तो अभ्यंतर प्रयत्न जो है दोस्तों वह आपके पांच प्रकार के हैं। आगे आने वाले प्रश्नों में बताने वाले हैं। अभ्यंतर प्रयत्न पांच प्रकार के होते हैं। अगला प्रश्न है तुलस्या प्रयत्नम इति किम। इसमें जो है तुल्य तुल्य तुलस्या प्रयत्नम इति किम कौन सा होगा तुल्य प्रयत्नम? तो तुल्य प्रयत्नम जो होगा दोस्तों वह आप लोगों का सवर्णम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सवर्णम ही तुल तुलस्या प्रयत्नम कहलाएगा। तो तुलस्या प्रयत्नम इति सवर्णम हो जाएगा, यानी कि बी ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा। आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न दिया है सुबंतस्य तिंगनस तिंगतस्य चा संज्ञा अस्ति। अब यहाँ पे दिया है सुबंतस्य तिंगतस्य चा संज्ञा अस्ति, कौन सी संज्ञा होगी दोस्तों? तो यहाँ पर आप लोगों की कौन सी संज्ञा होगी अगर आप लोगों को पता हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो सुबंतस्य तिंगस्य चा संज्ञा अस्ति तो पद संज्ञा हो जाएगा। कौन सी संज्ञा हो जाएगी यहाँ पर? पद संज्ञा हो जाएगी। और दिया है दोस्तों अभ्यंतर प्रयत्न संति। अभ्यंतर प्रयत्न कितने प्रकार के होते हैं हमने बताया, वहाँ पे आपके गिनती में दिया था, लेकिन यहाँ पे संस्कृत भाषा में दिया है। तो अभ्यंतर प्रयत्न जो होते हैं दोस्तों वह आपके पांच प्रकार के होते हैं। आप लोगों को बता भी चुका हूँ पिछले प्रश्न में, तो इस प्रकार से भी पूछा जा सकता है। अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं क्या पूछा जा रहा है। पाणिनीय व्याकरणे स्वराः सन्ति। पाणिनि जो है व्याकरण में कितने स्वर हैं दोस्तों, या कौन सी स्वर हो जाएगा? तो पाणिनि के व्याकरण में जो स्वर हैं दोस्तों, राइट ऑप्शन देखेंगे, राइट आंसर देखेंगे, वह होगा उदा, क्या हो जाएगा? उदात्त अनुदात्त स्वरिता है। क्या हो जाएगा? उदात्त अनुदात्त स्वरिता हो जाएगा पाणिनि के व्याकरण स्वरों में, उदात्त और अनुदात्त स्वरिता हो जाएगा। सी ऑप्शन यानी कि थर्ड ऑप्शन आप लोगों का सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला प्रश्न स्क्रीन पर दोस्तों क्या पूछा जा रहा है। प्रश्न दोस्तों कि महाभाष्यकार का अस्ति, महाभाष्यकार का है अस्ति, किसने रचना की है भैया महाभाष्यकार की? तो महाभाष्यकार की जो रचना है आप सभी लोग जानते हैं पतंजलि ने की है। महाभास्कर की रचना किसने की है? तो पतंजलि ने की है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, ऊष्म वर्णा नाम क्रम का, ऊष्म वर्णा नाम का क्रम कौन सा होता है? तो मैं आपको बता सक, बता दिया था पहले जो प्रैक्टिस सेट कराया था दोस्तों, ऊष्म वर्णा नाम का जो ऊष्म वर्णों का जो क्रम होता है वह कौन सा है? तो वह होता है शा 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 हा, ट्रिपल सा और हा, यानी खटकोण वाला, शरीफा वाला, शरीफ वाला, खटकोण वाला, श्रौता वाला और हलवाई। ये जो चार चार वर्ण हैं ये आपके ऊष्म वर्ण कहलाते हैं। सभी लोग नोट कर लेंगे और इसका पीडीएफ फाइल पाना चाहते हैं टेलीग्राम में सर्च करें Jaiswal Coaching Center. सभी मेरे प्यारे मित्र वीडियो को लाइक और शेयर करते जाएंगे, क्योंकि सभी ये टीचर्स फैमिली है, टीचर्स ग्रुप है दोस्तों, सभी शिक्षक बंधु हैं आप लोग, सभी भावी अध्यापक हैं। आइए प्रश्न देख लेते हैं। सभी लोग जानते हैं अस्सी परसेंट जो सेकंड लैंग्वेज में संस्कृत ही सब लोग सेलेक्ट करते हैं, तो बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पे सबसे ज़्यादा अंक प्राप्त करें और बेहतर तैयारी करने के साथ अपना एक सरकारी सीट यानी सिलेक्शन पक्का करें। प्रश्न दोस्तों कि क्या दिया है, ऋतु रखाणम क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा ऋतुराम, यहाँ पे क्या होगा। अब यहाँ पे देखिए रिक्त स्थान दिया है। अब जो आपका लिखा है ऋतुसाराम यहाँ पे लिखा है तो रिक्त स्थान में क्या आएगा, देखिए अब कौन सा होगा, क्या कंठ होगा, कंठतालु होगा, जिह्वा होगा, मूर्धा होगा। तो क्या होना चाहिए दोस्तों, अपने हिसाब से क्या होना चाहिए, आपके हिसाब से क्या होना चाहिए भैया, राइट आंसर मूर्धा होगा। ठीक है, तो तीसरा नाम क्या हो जाएगा, यहाँ पे मूर्धा हो जाएगा। यहाँ पे जो ऑप्शन है रिक्त स्थान है मूर्धा आ जाएगा। और अगला प्रश्न दोस्तों क्या पूछा जा रहा है, आ मा अंगा अड़ा ना, ये जो व्यंजना नाम उच्चारण स्थानम का वर्तते, ये जो व्यंजन है उच्चारण स्थान को हम किससे बोलते हैं या इनका उच्चारण स्थान कौन सा हो सकता है। इन पांचों व्यंजनों का जो उच्चारण स्थान होगा दोस्तों वह होगा नासिका। आप बोल सकते हैं नासिका यानी कि नाक से आवाज आएगी, अइया माँ अंगा अड़ा ना। आप देखेंगे नासिका में बल पड़ेगा, नासिका में प्रभाव पड़ेगा, तो ये नासिका वर्ण कहलाते हैं। ये उच्चारण स्थान कौन से कहलाएंगे आपके, नासिक उच्चारण स्थान कहलाएंगे। और अगला प्रश्न भी स्क्रीन पर आ चुका है। सभी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों कि ब्रह्म प्रयत्नानि सन्ति, ब्रह्म प्रयत्न जो है कितने प्रकार के होते हैं, तो ब्रह्म प्रयत्न आपके एकादश यानी कि सभी लोग जानते हैं ग्यारह प्रकार के होते हैं, एकादश प्रकार के होते हैं। और अष्टाध्यायी इति पाणिनीय ग्रंथे अध्याय सन्ति, अष्टाध्यायी के पाणिनि के ग्रंथ में कितने अध्याय हैं दोस्तों, तो अष्टाध्यायी के पाणिनि के ग्रंथ में आपके आठ अध्याय हैं, इसलिए इसको अष्टाध्यायी नाम दिया गया है। पाणिनि ग्रंथ के अध्याय में अष्टाध्यायी जो है आठ अध्याय हैं, इसलिए इसका नाम अष्टाध्यायी दे दिया गया है। तो आपके क्वेश्चन में ही आंसर है। अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं, या कारस्य उच्चारण स्थानम की, या जो कारस्य है इसका जो उच्चारण स्थान कौन सा हो जाएगा, तो इसका जो उच्चारण स्थान होगा आप लोग जानते हैं, सभी लोग जानते हैं तालु होगा। या, या बोलेंगे तालु और जिह्वा में आपका या बोलेंगे बल कहाँ। आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न स्क्रीन पर दिया है दोस्तों, सभी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके। प्रश्न यह है दोस्तों कि संस्कृत भाषायाम स्वराय संति, संस्कृत भाषा में स्वर कौन सा होगा, जो ऑप्शन में दिया है कौन सा सही क्रम आपका संस्कृत भाषा में स्वर होगा। देखिए ये आपके कौन है, ऊष्मवर्ण दिए हैं। ऊष्मवर्ण आपके कौन होते हैं, शा सा साह, ये ऊष्मवर्ण कहलाते हैं। और जो आपका आ ई उ ऋषि है दोस्तों, ये आपके संस्कृत भाषा के स्वर होंगे। संस्कृत भाषा के स्वर कौन होंगे, आ होगा, ई होगा, उ होगा और ऋषि होगा, यानी थर्ड ऑप्शन आपका सही हो जाएगा अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। अगला प्रश्न दोस्तों है, कात्यायनस्य का संति, कात्यायन की किसकी रचना बोल सकते हैं, तो सभी लोग जानते हैं वार्तिकान किसकी रचना है, तो आपके कात्यायन की है। महर्षि कात्यायन की रचना कौन है, तो वार्तिकान ही है। ठीक है दोस्तों, सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। आइए दोस्तों अब शुरू करते हैं महत्वपूर्ण आपके पेडागॉजी के प्रश्न यानी शिक्षण शास्त्र के प्रश्न आपके ctet में आए हुए प्रश्न हैं, तो M P T, M P TET में आने वाले संभावित प्रश्न हो सकते हैं, या आपके प्रीवियस ईयर यानी वर्ग एक दो में भी आए हुए प्रश्न हैं, तो सभी प्रश्न इंपॉर्टेंट है शिक्षक भर्ती के लिए। प्रश्न है दोस्तों, विशिष्ट शिक्षण अधिगम प्रक्रिया कार्यान्विताः कर्तुम शिक्षकः कक्षायां यत् करोति तत् कथ्यते। दोस्तों विशिष्ट शिक्षा पद्धति प्रक्रिया जो है कर्तुम कर शिक्षक कार्यान्वित कर्तुम शिक्षक जो है दोस्तों कक्षा में विशिष्ट शिक्षण पद्धति की प्रक्रिया का, ठीक है, कार्य कार्यान्वित यानी करते हैं, तो यह करना जो है क्या कहलाएगा। यानी ये शिक्षक होने के नाते, शिक्षिका होने के नाते, अध्यापक होने के नाते अगर आप लोग विशेष शिक्षण पद्धति प्रक्रिया कक्षा में करते हैं तो यह जो शिक्षक द्वारा किया जाता है क्रिया, तो यह करोति तत् कथ्यते, इसको क्या बोला जाएगा, तो इसको पद्धति बोला जाता है। विशेष शिक्षण अधिगम प्रक्रिया कार्य करते हैं तो यह क्या कहलाएगी, यह एक पद्धति कहलाएगी, यानी थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, स्क्रीन पर प्रश्न आ चुका है। प्रश्न क्या पूछा जा रहा है कि चतुर्थ कक्षा या शिक्षिका ज्योति, देखिए चतुर्थ कक्षा की शिक्षिका ज्योति जो है छात्राणाम श्रवण कौशल से मूल्यांकन करोति। चतुर्थ कक्षा की शिक्षिका जो है ज्योति है, ज्योति मैडम जी हैं, वह ज्योति मैडम जी चतुर्थ कक्षा के छात्रों को श्रवण कौशल का श्रवण कौशल का मूल्यांकन करती हैं। तो श्रवण कौशलस्य परीक्षणार्थम अधोलिखितेषु कस्य कार्यस्य न्यूनतम उपयोगिता वर्ते। तो श्रवण कौशलस का जो परीक्षा दो है दोस्तों, वह इनमें से कौन सा कार्य जो है न्यूनता उपयोगिता वर्ता है, यानी कि नया है, न्यूनता यानी कि नया, नया उपयोगिता वर्ते, तो न्यूनता उपयोगिता वर्ते कौन सा हो जाएगा, वह होगा वेतार यंत्रे चलितकृत केट व्याख्या नाम श्रुत्वा अवगमन, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। आप लोग समझ सकते हैं, बहुत अच्छा प्रश्न था, समझने वाली बात है। अगर आप लोग प्रश्न को समझ गए तो आंसर आप लोग बेहतरीन से दे सकते हैं, बिल्कुल सही आंसर दे सकते हैं दोस्तों। प्रश्न है दोस्तों, दोस्तों व्याकरण से ज़्यादा इजीली जो सरल क्वेश्चन संस्कृत में होते हैं वह पेडागॉजी और शिक्षण शास्त्र के होते हैं। अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं। यदा विद्यार्थिनः पूरक पठन सामग्रीषु एकां लघु कथां पठन्ति तदा ते, यदा, यदा यानी जब जो है दोस्तों विद्यार्थी पूरक पठन सामग्री यानी पूरक पढ़ने की सामग्री जो होती है एकाम लघु कथा पठन्ति, एक लघु कथा पढ़ती है, ठीक है, जब विद्यार्थी, तो तदा ते, तब क्या होगा, तब यहाँ पे कौन सा ऑप्शन होगा, तब होगा क्या होगा ऑप्शन होगा दोस्तों, पठितांशे प्रत्येकम शब्दस्य अर्थ ज्ञानम करें। दोस्तों जब विद्यार्थी पूरक पढ़ते समय पूरक पठन सामग्री को एक लघु कथा में पढ़ रहा है तब वह पाठितांशे यानी कि पाठ पढ़ते समय प्रत्येक शब्द का अर्थ ज्ञानम करना, यानी प्रत्येक शब्द का अर्थ ज्ञान करना चाहिए। और ये आपके ctet में आया हुआ प्रश्न है, तो ये टीटी एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती, संविदा शिक्षक की बात करूँ, mp tet की बात करूँ, यूपी टेट रीट, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ctet आपका सेंटर टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट का टेस्ट है दोस्तों। आइए ये प्रश्न है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। शिक्षिका कक्षायाम स्थिता नाम वस्तु नाम नामानि करगद पट्टिकायाम लिखित्वा वस्तु नाम उपरि आरोपयति एवं सा। आइए अर्थ जानते हैं। शिक्षिका कक्षायाम स्थानान वस्तु नाम नामानि। दोस्तों शिक्षिका जो है कक्षा में जो स्थिति नाम यानी स्थिति नाम क्या होता है, स्थिता नाम वस्तु नाम, किसी भी वस्तु का स्थित का नाम बताने के लिए पट्टिकायाम लिखित्वा पट्टिका में लिखती हैं तो वस्तु नाम ऊपरी आरोपयति, जो वस्तु का ऊपर अपरोति एवं शाह कौन सा होगा तो कक्षायाम वातावरणम मुद्रित पठन सामग्री करोति। जो कक्षा में है किसका करेंगे तो वातावरण में मुद्रित पठन सामग्री करेंगे, करोति यानी करना हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं क्या पूछा गया है। षष्ठ कक्षायाय भाषाय शिक्षकाय स्वच्छ त्रेभ्यः परस्परम पुस्तिका नाम आदान प्रदानम कर्तुम निर्देशि, यानी कि छठवीं कक्षा के भाषा की शिक्षिका जो है स्वच्छ त्रेभ्य परस्पर पुस्तिका नाम आदान प्रदान कर्तुम निर्देशति, यानी कि क्या होगा, स्वच्छ त्रेभ्य परस्परम पुस्तिका यानी पुस्तक को आदान प्रदान करने का निर्देश देती हैं। ठीक है, तत्र ते त्रुटि नाम अन्वेषणम कर्तुम सूचयति, जो त्रुटि होती है उसके अन्वेषण करने में जो त्रुटि होती है उसको सूचना देती हैं। एतेन सा कस्य अभ्यासम करती, जब कोई भी अध्यापक दोस्तों पुस्तिकाओं का आदान प्रदान करते हैं और पढ़ने के लिए बोलते हैं, उसमें जो त्रुटि होती है अन्वेषण करने पर, तो उस त्रुटि को जब अध्यापिका शिक्षिका सूचना देती हैं, ठीक है, या सूचित करती हैं, तो यह जो ये सब जो है एतेन सा कस्य अभ्यासम करती, ये सब आपका किसका अभ्यास कर रहे हैं, तो ये सब आपका प्रतिपुष्टि प्रदानस्य किसका कर रहे हैं, प्रतिपुष्टि प्रदान <coughs> का अभ्यास कर रहे हैं। थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। <coughs> आइए अगला प्रश्न देख रहे हैं। <coughs> अगला प्रश्न स्क्रीन पर दोस्तों दिया है और प्रश्न इंपॉर्टेंट है, आइए देख लेते हैं क्या प्रश्न पूछा जा रहा है। कस्य अधिगमस्य कृते सह विन्यासः एक उपाय, कस्य अधिगम यानी कौन से अधिगम में करने पर जो है सह विन्यास एक उपाय होगा, तो लेखनस्य अभिनस्य कृते सह विन्यास एक उपाय, लेखन का अधिगमन करते समय सह विन्यास एक उपाय होगा, यानी कि पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न स्क्रीन पर आ चुका है। प्रश्न यह पूछा जा रहा है कि शब्द जालस्य उपयोगः कृते, शब्द जाल का उपयोग करते हैं, शब्द जाल का उपयोग कहाँ करते हैं, तो तो सेकंड ऑप्शन देखिएगा, शब्द जाल का उपयोग जो दोस्तों है प्रभावी रीत प्रभावी रीत्या शब्दावली ज्ञानार्थम, जो प्रभावी रीत्या होते हैं शब्दावली का ज्ञान का अर्थ यानी कि ज्ञान, शब्दावली को ज्ञान का अर्थ जानने के लिए शब्द जालस का उपयोग करते हैं। सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा। ये सभी नोट्स पीडीएफ फाइल पाना है टेलीग्राम में या व्हाट्सएप ग्रुप, लिंक आपको नीचे दे दिया जाएगा, ज्वाइन करें और नोट्स और पीडीएफ फाइल एक से दो दिन में आपको अपलोड किया किया कर दिया जाता है दोस्तों। आप लोग नोट्स पीडीएफ फाइल एकदम फ्री में प्राप्त कर सकते हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, सप्त कक्षायाः छात्राः सद्य एव एकाम कविता पठिता। देखिए सप्त कक्षा यानी कि सातवीं कक्षा की जो छात्रा है एक जो है कविता पाठ करती है यानी पढ़ती है। अब यहाँ पे अवगतवन्तः तेषां शिक्षिका, तब कहे वहाँ पर एक वहाँ पर शिक्षिका आती हैं। क्या लिखा है? अवगतवन्तः तेषां शिक्षिका, तब जो है शिक्षिका वहाँ पर आती हैं। तान प्रश्नान करोति, यानी उस कविता में जो वह उस कविता जो पढ़ रही थी बालिका उससे प्रश्न करती हैं। सप्तम क्या यहाँ पे लिखा है? सप्तम तौ कस्य काव्य काव्यतवस्य अलंकारस्य वा प्रयोग कृति। यहाँ पे पूछा गया है कि प्रश्न कि सप्त क्या लिखा है दोस्तों यहाँ पे मेरे को समझ नहीं आ रहा है। लिखा है समतम सप्तम पंक्तियों, क्या लिखा है? सप्तम पंक्तियों कस्य काव्य तस्य अलंकार व प्रयोग है, यानी सातवीं पंक्ति में कौन इस काव्य में कौन सा अलंकार का प्रयोग हुआ, यह प्रश्न पूछती हैं। तो ये जो मूल्यांकन कौन सा कहलाएगा? कोई भी देखिए शिक्षिका है, छात्र कोई कविता पढ़ रही है, शिक्षिका वहाँ पे जाके प्रश्न करती है कि इस वाक्य इस काव्य में कौन सा अलंकार होगा, तो ये मूल्यांकन कौन सा कहलाता है? तो यह मूल्यांकन कहलाएगा बोधस्य मूल्यांकन। कौन सा मूल्यांकन कहलाया जाएगा दोस्तों? आपका बोधस्य मूल्यांकन कहलाया जाएगा। अगला प्रश्न स्क्रीन पर दोस्तों, प्रश्न क्या पूछा जा रहा है कि उत्तम लेखने एतत् न आगच्छति, जो उत्तम लेखन है यहाँ पे कौन सा नहीं होगा। देखिए उत्तम लेखन का देखिए केवलम उत्कृष्ट हस्तलेख है, क्या हो जाएगा? देखिए ऑप्शन देखिएगा, प्रश्न क्या पूछा जा रहा है समझिएगा अर्थ को। उत्तम लेखने एतत् नागद, उत्तम लेखन जो है नहीं आता। कब नहीं आता है? केवल अगर आप उत्कृष्ट हस्तलेख करते हैं तो वहाँ पर आपका उत्तम लेखने में एतत् नागच्छति केवलम उत्कृष्ट हस्तलेख है। अगर आप उत्कृष्ट हस्तलेख करते हैं तो उसमें जो है उत्तम लेखन एतत् उत्तम लेखन नहीं आता है। अगर आप व्याकरणगत शुद्धता करेंगे, विचाराय उपस्थान करेंगे, ठीक है, योग पदानाम चयनम करेंगे तो यहाँ पर आएगा। लेकिन केवल अगर आप उत्कृष्ट हस्तलेख देख रहे हैं तो उसमें उत्तम लेखन आपका नहीं आएगा, यानी सही लेखन नहीं आएगा। अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं, स्क्रीन पर प्रश्न दिया है, सभी आपके ctet में आए हुए प्रश्न यानी कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, टीटी एग्जाम में पूछे गए प्रश्न है, टीचर एबिलिटी टेस्ट में पूछे गए प्रश्न है कि यहाँ पे दिया कि उच्च प्राथमिक स्तर यानी उच्च प्राथमिक स्तर में विद्यार्थी जो हैं संभाषण कौशलम विकासम यानी संभाषण कौशल का विकास में करने में अधोलिखित कतमे सर्वाधिक प्रभावशाली उपाय भवेत्। दोस्तों उच्च प्राथमिक स्तर के जो विद्यार्थी होते हैं उसमें संभाषण कौशल का विकास करने में सर्वाधिक प्रभावशाली उपाय कौन सा होगा? तो उच्च प्राथमिक स्तर के विद्यार्थियों के लिए संभाषण कौशल का विकास करने में सर्वाधिक प्रभावकारी उपाय जो होगा वह होगा क्या हो जाएगा? उत्तम वक्ता श्रवणम, यानी उत्तम वक्त का श्रवण करना ही सबसे संभाषण कौशल का या संभाषण कौशल के विकास में सर्वाधिक उपाय होता है, उत्तम वक्ता भाषणम, यानी कि फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। <clears throat> अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं। स्क्रीन पर प्रश्न आ चुका है और स्क्रीन पर आपके क्वेश्चन भी आ चुका है। दोस्तों आप लोग भी आंसर दे सकते हैं, ये नहीं है कि हम लोग वीडियो पॉज करें, क्वेश्चन आराम से पढ़ें और कमेंट बॉक्स में आंसर दें। अगला प्रश्न है, भारतस्य भाषा भाषा शिक्षा नीति ज्ञाते। देखो भारत में जो है भाषा शिक्षा की नीति जानी जाती है, किस प्रकार की जानी जाती है? तो भा, भारत में भाषा शिक्षा नीति जो है सभी लोग जानते हैं त्रिभाषा सूत्रेण रूपेण, यानी त्रिभाषा सूत्र के रूप में जानी जाती है। दोस्तों भारत में भाषा शिक्षा नीति जानी जाती है त्रिभाषा सूत्र के रूप में जानी जाती है। अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं, प्रश्न क्या पूछा जा रहा है। प्रश्न यहाँ पे दिया दोस्तों क्या है कि भाषाएं अधिगमनस्य प्रभावशाली भवति तदा यदा विद्यार्थी। दोस्तों भाषा अधिगम में प्रभावशाली होने के लिए भवति यानी प्रभावशाली कब होगा, जब विद्यार्थी क्या करेंगे। दोस्तों भाषा अधिगम प्रभावशाली कभी हो तभी होगा जब विद्यार्थी क्रमबद्ध रीता यानी क्रमबद्ध रीति से व्याकरण गत नियमान जानती, यानी क्रमबद्ध रीति से व्याकरण के गति के नियम को जानना जब जानेंगे, क्रमबद्ध तरीके से व्याकरण के नियम को जानेंगे तब भाषा अधिगम प्रभावशाली होगा विद्यार्थियों के लिए। फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आइए स्क्रीन पर देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा प्रश्न को क्या पूछा जा रहा है कि छात्राणाम लेखन पुस्तकाय अवलोक्य शिक्षकाय, यानी छात्रों में छात्राणाम जो है छात्रों जो है लेखन पुस्तिका का अवलोक अवलोक्य शिक्षिका। देखिए छात्रों में लेखन पुस्तिका का जो अवलोकन शिक्षिका करती हैं, तय कृतान त्रुटि नाम संकलन करोति, जो उसमें एक त्रुटि होती है उन त्रुटियों को संकलित करती हैं। अनंतरम कश्यापि नामना उल्लेखम न कृत्वा, अन इसमें जो है किसी का नाम उल्लेख न कृत्वा, अनंतरम यानी कि अनंत में जो है कश्यापि नाम यानी किस नाम का, कश्याप मतलब किस नाम का उल्लेख न कृत्वा तत्त्रुटा नाम ऊपरी कक्षायाम चर्चा करोति, कक्षा में चर्चा करती हैं। तो ऐसा करना दोस्तों क्या कहलाएगा, ऐसा करना। देखिए छात्र जो है लेखन पुस्तिका का अवलोकन करते समय छात्र लेखन पुस्तिका का अवलोकन कौन करता, शिक्षिका करती हैं। ये सब करने यानी इन त्रुटियों को संकलित करने के बाद जो है दोस्तों इनका उल्लेख न कृत्वा तत्त्वीनाम ऊपरी कक्षा में चर्चा करोति, इन सभी का चर्चा नहीं करती हैं। तो इसका कारण क्या होगा, इसका कारण होगा प्रतिपुष्टि प्रदानम करोति। यह क्या है, प्रतिपुष्टि प्रदान, यानी कोई बच्चा अगर गलत कर रहा है उसको सबके सामने गलती ना बताना उसको, ठीक है, सबके सामने। यहाँ पे क्या दिया, अनंतरम कश्यापि नामनाय उल्लेखम न कृत्वा, जो त्रुटि करती है सभी कक्षा के सामने उनका उल्लेख नहीं करती हैं। तो यह जो है शिक्षिका, यह क्या कहलाएगा, एवं सा किम करोति, एवं सा किम करोति हो जाएगा प्रतिपुष्टि प्रदानम करोति। क्योंकि अगर आप कोई गलती करते हैं, आप में कोई कमी है, तो सबके सामने अगर कमी बता दी जाती है तो वो अपने हीन भावना होती है, बच्चे में हीनता जागती है, इसलिए शिक्षिका होने के नाते प्रतिपुष्टि प्रदानम करोति, प्रतिपुष्टि प्रदान कर रही हैं। अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं, स्क्रीन पर है प्रश्न क्या पूछा जा रहा है प्रश्न यह कि यदा प्रथम प्रथमतया बालाः विद्यालयम् आगच्छन्ति तदा ते मातृभाषाय सम्यक वदन्ति। दोस्तों जब जो है प्रथम प्रथमतया बाला विद्यालय यानी कि प्रथम कक्षा का बाला जो बाला यानी कि बालक जो है विद्यालय में आता है, जब फिर ते मातृभाषाएं सम्यक वदन्ति, मातृभाषा में अपने बोलता है, तो एततम सूचयति, ये सूचना करता है। दोस्तों प्रथम कक्षा का बालक, ठीक है, प्रथम कक्षा का विद्यालय में जब विद्यालय में आता है प्रथम कक्षा का बालक, तो वह अपने मातृभाषा में बोलता है उस समय। तो ये जो बोलना है वह क्या सूचना करता है? तो बच्चे का मातृभाषा में बोलना सूचना करता है कि तेषाम कश्या एक तेषाम एकस्याय भाषाय तस्याय व्याकरणस्य च ज्ञानम अस्ति। ये सब जो है एकस्य भाषायाम यानी एक ही भाषा में, मातृभाषा क्या है, तेषाम एकस्याय भाषायाम तस्याय व्याकरणस्य च ज्ञानम अस्ति, व्याकरण का ज्ञान होता है दोस्तों। तो मातृभाषा में बच्चे जल्दी सीखते हैं, प्राथमिक स्तर के वाले बच्चे जो होते हैं। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न क्या पूछा जा रहा है कि षष्ठ कक्षायाय आंग्ल पाठ्यपुस्तके वर्षा जल संरक्षण रोपि एक पाठ है अस्ति। देखिए छठवीं कक्षा में जो है आंग्ल भाषा की पुस्तक में वर्षा जल संरक्षण का एक पाठ है दोस्तों, ठीक है। किसका पाठ है? छठवीं कक्षा में आंग्ल भाषा, आंग्ल क्या लिखा है, आंग्ल पाठ्य पुस्तक में वर्षा जल संरक्षण रोपी एक पाठ है, ठीक है, वर्षा जल संरक्षण का एक पाठ है। तो पाठस्य आरंभात पूर्व शिक्षकम पूर्वम शिक्षकम छात्राम लेखितुम, पाठ का आरंभ शिक्षक करते हैं, फिर क्या है छात्र उसको छात्र को लिखने का निर्देश देते हैं। यत एत, यत एतस्मिन् विषये ते किम किम जानन्ति किम किम च ज्ञातुम इच्छन्ति। फिर बोलते हैं इस विषय में कौन कौन से जो हैं, किम कौन कौन से जानते हैं या कौन कौन से बालक जानने की इच्छा रखते हैं। अत पाठम पठित्वा छात्राः यत् ज्ञातवन्तः तत् लिखन्ति। जो है फिर इसके बाद क्या है, पाठम पठित्वा पाठ पढ़ते हैं छात्र, पाठ पढ़ने के बाद छात्र यत ज्ञान ज्ञातवन्तः तत् लिख, ज्ञात करने के बाद फिर छात्र लिखते हैं। एवं प्रकार का पठन विधि की कथते। अब ये जो पाठन विधि है किसको क्या बोल सकते हैं, देखिए ये सारा कुछ आपका देखिए पूरी हिस्ट्री लिख दी गई, कहानी चार लाइनों में कहानी लिख दी गई। देखिए छठवीं कक्षा का कोई आंग्ल पाठ पुस्तक है, वर्षा जल संरक्षण का एक पाठ है, उसमें शिक्षक पहले बोलते हैं और छात्र को लिखने का निर्देश देते हैं। इसके बाद जो है यह पूछते हैं शिक्षक कि कौन-कौन इस विषय को जानना चाहता है, जानता है या जानने की इच्छा रखता है। तब फिर शिक्षक बोलते हैं और पाठ क्या है, ज्ञातवंत तत् ज्ञात होने के बाद लिखते हैं। तो ये जो सब किया जाता है एवं प्रकार का है पठन विधि किम कहते हैं। ये जो प्रकार है आपका पठन विधि का, पठन विधि का कौन सा प्रकार कहलाएगा, तो यह आपका कौन सा कहलाएगा, के डब्ल्यू एल विधि कहलाएगी। कौन सी कहलाएगी भैया, के डब्ल्यू एल विधि कहलाएगी। सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा।
दोस्तों ये रहे आपके पेडागॉजी के बेहतर प्रश्न और उम्मीद करता हूँ सभी प्रश्न आपको समझ में आ गए होंगे और शिक्षक भर्ती में बेहतर स्कोर पाना है तो आज ही सब्सक्राइब कर लें Jaiswal Coaching Center. सरकारी शिक्षक बनो, अपना सपना पूरा करें, अपने परिवार का सपना पूरा करें। और चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं और इसी बेस्ट क्लासेस देखना चाहते हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और प्लेलिस्ट एक बार जरूर चेक करिए, सभी क्लासेज आपके सिलेबस के अनुसार मिल जाएंगी। दोस्तों Jaiswal Coaching Center बात करते हैं, हमारी इच्छा राष्ट्रहित में शिक्षा की बात करते हैं। धन्यवाद सभी का। जय हिंद, वंदे मातरम। धन्यवाद।